जानेंगे कि चार ऐसे क्या महत्वपूल साइन्स जिससे कि हमें ये पता चले कि आपका सोराइस का treatment ले रहे हो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सोराइस रिकावरी की तरफ चल चुका है यह हम जानेंगे इस वीडियो का हम दो पार्ट में डिवाइट करेंगे, पहले पार्ट में तो हम जानेंगे कि यदि आप इस समय कायकल ग्लोबल सेलाज ले रहे हैं, तो आपके केस में क्या रिकवरी के साइन्स हैं, एंड सेकिंड जनरल पॉपुलेशन के लिए मैं कुछ ऐसी टिप्स दोंगा, कुछ ऐसी बाते करूंगा जिससे कि वो यदि हम सेलाज नहीं भी ले रहे हैं, तब भी उनकी जो रिकवरी है वो थोड़ी सी फास्थ हो सब्सक्राइब गैस मेरा नाम है डॉक्टर सम्मेक दरवन और मैं हो कंसल्टेंट, सोराइसिस ट्रीटमेंट इंडिया यूट्यूब चैनल पे क्या आप भी सोराइसिस से परिशान हैं, देखिए सोराइसिस एक ऐसी बिमारी है जिसक्या अगर हम ग्रीक में बात करें तो इसकी जो मतलब है सोराइसिस में, जो पहले इसके वर्ड्स हैं, पी, एस, ओ, आर, उनका मतलब ही है, इचिंग, बिमारी का नाम ही ऐसे पड़ा ह है, ग्रीक परिभाषा इसमे रखी है, बिमारी में ख़ुझली इतनी होती है, लोगों को परिशानी इतनी होती है, लोग राटको सो नहीं पाते आएं, काम पे नहीं जा पाते है, बहुत सारी ऐसे चीजें हैं, जो उनकी डेली लाइफ में, इस लिए इसका नाम सोराइसिस है क्योंकि इसमें सबसी major symptom जो देखने को मिलता है that is itching right तो patients का सबसे important question यह होता है जब वो हमसे राश लेना शुरू कर देते हैं तो उनका main question ही होता है आखिर हमें पता कैसे चलेगा कि हमारी body ठीक हो रही है हमें पता कैसे चलेगा कि हम सही रस्ते पर चल चुके हैं उसलिए मैंने आज यह वीडियो बनाई है आगे बढ़ने से पहले अगर आप ने कुछ ऐसी ट्रिक्स या ऐसी कोई टिप्स सुनी है या आप यूज कर रहे हैं तो प्लीज कॉमेंट है नमबर वन ऐसा कि मैंने आपको बताया जो सबसे इंपॉर्टन सिम्टम है सबसे पहले हमें नोटिस करना है कि हम जो भी ट्रीट्मेंट ले रहे हैं हमारी खुचली कम हो जानी चाहिए नमबर टू सुराइस में क्या होता है पपड़ी बनती है तो ऑबिसली हम जो भी ला जाने चाहिए लास्ली जो लाली है पैचिस के अंदर जो रेडनेस है वह क्या होनी चाहिए वह एकदम से तो स्किन कलर नहीं आएगा लेकिं साइन ऑफ रिकवरी है कि वह लाली मुर्जा जाती है आम भाशा में अगर मैं बात परूं उसको मुर्जाना कहते हैं वह लाली व जहां पर आपको देखने को मिलेगी इतल गुट साइन काई वार प्रेशन हमसे पूछते हैं कि सर मेरी स्किन लाल थी अब वह काली होती जा रही है तो यह नौर्मल स्किन कलर कब आएगा सिंपल सा सरल सा आंसर यह है कि आप जो भी करते जा रहे हैं अब वही करते रहे हैं वो डाक कलर की स्किन जो आई है वो आगे जाके नौर्मल स्किन कलर में भी बन जाएगी यह थे चार ऐसे साइन्स ओफ रिकवरी जदी आप हमसे ट्रेटमेंट ले रहे हैं जो बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेशन लोग हमसे पूछते हैं इलाज शुरू करने से पहले और मेरा इलाज के दौरान वह यह और राज कितना लंभा चलेगा जाहर सी बात जैके यहां कि मैं इस से भार निखनाओंगा कब मेरे लाइफ वापस से नॉर्मल हो जाएगी मैं कब एक नॉर्मल लाइफ जी पांगा पहले की तरह तो हम कायकलब पर यह महांँते हैं कि हमारा म के लिए हम सौर्व देते हैं जो की सारे एक्सटर्नल सिम्टम जिसकी मैंने बात परी लाली खुजली पपड़ी और उब्रेवे बैचे इन चारों पर अटैक करती है इन चारों में आपको रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है यह कवज की तरह भी आग करती है यदि आप इनको नौर्मल स्किन पे भी लगाती है तो यह ऑईल एंशोर करता है कि नौर्मल स्किन पे भी ने दाग ना आएं खानेवाली दिवाई जो है वो अंदर से बीमारी को शान्त करती है हमारे फिर्मारी ने करती है कि बीमारी बाद में पलटी ना मारे लेकिन damn कि सौराइस इस कि एक महीने में ठीक हो जाओं, दो महीने में, तीन महीने में, ऐसा नहीं हो सकता है, आप बाकी लोगों से comment section में बात करें, जिनको बहुत सालों से surices है, जिनको extensive surices है, जिनको ज्यादा बड़े body part पर surices है, वो आपको खुदी बता देंगे कि ऐसा possible नहीं है, कि आप एक या दो महीने में ठीक हो जाएं, जो लोगों को नया नया surices शुरू होता है, उनको लगता है कि मुझे तो अभी बस फोरा सा ही patch आया है, तो इसके लिए इतना लंबा इलाज को लेना है, उसके लिए इतना लंबा लाइश को लेना है, तो यदि हमने surices को skin पे नहीं रोका, तो उसके लिए tips मेरे पास नहीं है कि अपना lifestyle आप उठा रहे है, smoking छोड़ दें, alcohol छोड़ दें और stress लेना छोड़ दें, ये तीन ऐसे triggers हैं, जो आयोवेद में, अलोपेज में, हर science में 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 मेंचिन हैं कि ये surices को बढ़ाते हैं, number 4 tip, अपने surices के patches को moisturize करके रखिए, उस किसी भी तरीके का आप moisturize करके रखिए, उनको आप उसके वैस्किन लगाए, आप उसके सौर्फिरोयल लगाए, आप कोई भी emollient उसके लगाए, आप कोशिश करें कि आपकी skin dry ना रहे, dry skin के फटने के चांसे जादा होते हैं, तो ऐसे इसके symptoms जादा होते हैं, अगर आपक इसके फ्लाट हो जाने चाहिए, चार signs of recovery हैं, जो आपको expect करने हैं, यदि आप किसी से भी इस समय सौराइस का इलाज ले रहे हैं, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई, तो आपने इसको लाइक करना है, आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, और आपने comment में अपनी experience क को शेर करना हैं, ताके बाकी किसी और आदमी की मदद हो सकते हैं, धन्यवाद.